जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त chetan vispute. दोस्तों, कल मैंने एक video बनाया था और वहां पर हमने डिस्कस किया था कि टेक्सटाइल प्रोडक्ट के अंदर रेट जो है 5% से 12% हो चुका है। और मैंने कल के video में ये भी कहा था कि job work के ऊपर क्लियरिफिकेशन आना चाहिए, बट क्लियरिफिकेशन की एज सच कोई जरूर है नहीं, क्योंकि नोटिफिकेशन के अंदर ऑलरेडी मेंशन किया है। हो सकता है मेरे से वो स्किप हो गया था, बट अब मैं उसे क्लियरिफाई भी कर रहा हूँ। और काफी सारे लोगों ने job work के लिए मुझे पूछा था कि रेट का कैसे डिसाइड करेंगे, 5%, 12% या 18% with effect from 1 January 2022। तो एकदम सिंपल एक पेज में मैं आपको समझा देता हूं। तो job work को हम लोग 3 पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। पहला job work dyeing and printing. Dyeing printing जो होता है, चाहे वो डिजिटल प्रिंटिंग हो या कोई भी प्रिंटिंग हो टेक्सटाइल या टेक्सटाइल प्रोडक्ट के ऊपर, वो। दूसरा पार्ट आता है other than dyeing printing on textile products, यानी कि job work हो गया, embroidery, lace, stitching, tailoring services, वो हो गया। और तीसरा job work है आप किसी अनरजिस्टर्ड पर्सन के लिए job work कर रहे हो तो। यहां पर हम लोग नीचे से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर आप अनरजिस्टर्ड पर्सन के लिए job work कर रहे हो तो job work का रेट रहेगा 18%, एकदम सिंपल। अब बात आती है आप रजिस्टर्ड पर्सन के लिए job work कर रहे हो तो क्या होगा। अगर आप अनरजिस्टर्ड के लिए कर रहे हो तो यहां पर तो सोचना ही नहीं है, चाहे वो डाइंग प्रिंटिंग हो, एम्ब्रॉयडरी हो, लेस हो, स्टिचिंग हो, कुछ भी हो, 18% का रेट है। लेकिन रजिस्टर्ड है तो यहां पर सोचने वाली बात है। रजिस्टर्ड है अगर वहां पर dyeing, printing, digital printing, yarn के लिए जो job work है वो अगर आप करवा रहे हो तो वहां पर रेट इंक्रीज हो जाएगा 5% से 12%। उसके लिए अगर आपको और डिटेल में जाना है तो सर्कुलर नंबर 126 40/45/2019 जो कि आया था 22 नवंबर को, उसको रिफर कर सकते हो। और notification number 15 2021 central tax rate, यहाँ पे मैंने रेट लिखना भूल गया हूँ, बट रेट 18 नवंबर 2021, इसको आप रिफर करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि जो ये वाला job work है इसके अंदर रेट रहेगा 12%, 5% का रेट जो है वो बढ़ के अब 12% रहेगा। उसके अलावा बाकी का जो job work है वहां पर रेट में चेंज नहीं है, रेट 5% का 5% ही है। तो ये था आज का अपडेट। अगर video अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं अगले video में। जय हिंद, जय भारत।